मानव शरीर के बारे में कुछ अग्याद तत्य जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मानव शरीर रचना बहुत जटिल है और भले ही हम बहुत सी चीजे जानते हैं, लेकिन अभी भी बहुत कुछ तलाशने की जरूरत है. मानव शरीर के बारे में कुछ कम ग्याद तत्य इस प्रकार ह मानव शरीर बहुत रहसिम्य है और ये जतिलताओं और चमतकारों से भरा है मानव शरीर की प्रतेक रहसिम्य शक्ती को समझना बहुत कर्थिन है आपको जानकर हैरानी हो सकती है, जीब अपने आकार के साप एक शरीर में सबसे मजबूत मास्पेशी है मानव नाक वन ट्रिलियन से अधिक विभिन सुगंधों का पता लगा सकती है मानव नाक 50,000 विभिन गंधों को याद कर सकती है, यही कारण है कि कुछ गंध यादों और भावनाओं को ट्रिगर कर सकती है मानव मस्तिश कवलोकन योग्य ब्रमांद में सितारों की तुलना में अधिक कनेक्शन बनाने में सक्षम है मानव मस्तिश कुन छवियों को संसाधित कर सकता है जिन्हें आख 13 मिली सेकंड के भीतर देखती है मानव आख लगभग 10 मिलियन विभिन रंगों के बीच अंतर करने में सक्षम है मानव आख प्रकाश की थोड़ी सी जिल्मिलाहट का पता लगा सकती है और एक सेकंड के 130 वे हिस्से के भीतर प्रतिक्रिया कर सकती है शरीर हर 27 दिनों में त्वचा की एक नई परत का उत्पादन करता है औसत व्यक्ति हर घंटे त्वचा के लगभग 600,000 कन बहाता है जो हर साल लगभग 1.5 पाउंड त्वचा के बराबर होता है मानव शरीर में साबुन की साथ सलाखों को बनाने के लिए परियाप्त वसा होता है औसत व्यक्ति अपने जीवनकाल में 10,000 गेलन लार का उत्पादन करेगा मानव विदय 30 फीट तक रक्त निकालने के लिए परियाप्त दबाव पैदा कर सकता है मानव शरीर में एक छोटा नाखून बनाने के लिए परियाप्त लोहा होता है मानव कान 20 हच से 20,000 हच की सीमा में ध्वनी आवितियों का पता लगा सकता है मानव शरीर में एक औसत कुट्टे पर सभी पिस्सू को मारने के लिए परियाप्त सल्फ होता है मानव शरीर में ग्लूकोज नामक चीनी के रूप में एक प्राकृतिक एंटी फ्रीज तंत होता है जो रक्त को अत्यदिक थंडे तापमान में जमने से रोकता है मानव शरीर में मानव कोशिकाओं की तुलना में अधिक बैक्टीरिया होते हैं जिसमें माईक्रोबायोम का वजन कुल मिलाकर लगभग 2-6 पाउंड होता है मानव शरीर आधा गैलन पानी उबालने के लिए 30 मिनट में परियाप्त गर्मी पैदा कर सकता है मानव शरीर विभिन कारियों को करने के लिए 200 से अधिक विभिन मांस्पेशियों का उप्योग करता है मानव हात में बनावट को अलग करने की क्षमता होती है जो केवल कुछ परमानु मोटी होती है जिससे ये पशु सामराजिय में सबसे समवेदन शील्स पर्ष रिसेप्टर्स में से एक बन जाता है मानव शरीर एक छोटे प्रकाश बल्ग को बिजली देने के लिए परियाप्त बिजली उत्पन कर सकता है मानव रिदय एक दिन में लगभग 100,000 बार धरकता है और हर दिन लगभग 2,000 गैलन रक्त पंप करता है मानव शरीर में एक मोमबत्ती बनाने के लिए परियाप्त वसा होती है जो 4 घंटे तक जल सकती है मानव शरीर में लगभग 9,000 लीड पेंसिल भरने के लिए परियाप्त कारबन होता है मानव शरीर में 2,200 माचिस बनाने के लिए परियाप्त फॉसफोरस होता है मानव शरीर ऑक्सीजन के बिना 8 मिनट तक जीवित रह सकता है मानव शरीर में खुद की मरम्मत करने और क्षतिग्रस्त उतकों को पुनर जीवित करने की क्षमता होती है जिसमें यक्रित, त्वचा और अस्थी मज्जा शामिल है मानव शरीर में माचिस के आकार के बारे में एक ठोस ब्लॉक बनाने के लिए परियाप्त कैल्शियम होता है मानव शरीर में एक छोटे से समुद्र तट को कवर करने के लिए परियाप्त नमक होता है हमारा शरीर प्रकृती द्वारा बनाया गया बहुत ही संतुलित और जटिल तंत्र है और अभी भी हमें मानव शरीर के बारे में अधिक जटिल खोज करने की आवश्यक्ता है प्रकृती प्रकृती प्रुम ओर प्रकृती देने की आवश्यक्ता है